Hello civil engineers, myself Rahul Kohli, I am corporate trainer for you. I welcome to Reinforce digital platform. आज मैं आप लोगों के लिए कंस्ट्रक्शन सेफ्टी आइटम्स के लिए कुछ नॉलेज लेके आया हूँ। ये वीडियो प्रोवाइड करवा रहा हूँ। जितने भी आपकी साइट पर सेफ्टी के जितने भी इक्विपमेंट यूज़ होते हैं, मैं आज आप लोगों के लिए वो एक ओवरव्यू लेके आया हूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं types of helmet की। types of helmet हमारे क्या-क्या यूज़ होते हैं और कौन-कौन से कलर का आपका साइट पर रोल होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं safety helmets and their types. आपके इतने तरीके के safety helmet होते हैं, आपने देखा होगा, और हर कलर का आपको safety helmet देखा होगा कि अलग-अलग कलर्स के आपने बहुत जगह हेलमेट देखे होंगे। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला, सबसे पहला जो आपका White Helmet होता है वो किस-किस चीज़ के लिए यूज़ होता है। आपके जितने भी सुपरवाइज़र पोजीशन पे होते हैं वो आपके पहनते हैं, आपके आर्किटेक्ट्स पहनते हैं, आपके मैनेजर्स पहनते हैं, आपके इंजीनियर्स और जो सुपरवाइज़र होते हैं वो आपका ये हेलमेट ये जो हेलमेट होता है वो पहनते हैं। फिर आता है आपका Green Helmet. Green Helmet कौन पहनता है? जो सेफ्टी इंजीनियर होता है और जो इंस्पेक्टर होता है वो आपका ग्रीन कलर का हेलमेट प्रोवाइड करता है, मतलब पहनता है। फिर चलते हैं नेक्स्ट। फिर आता है आपका Yellow Helmet. Yellow Helmet किस लिए यूज़ करते हैं? जितने भी आपके वर्कर्स होते हैं, लेबर्स होते हैं और जो अर्थ मूविंग मशीनरीज पे जितने भी लोग काम करते हैं वो आपका Yellow Helmet पहनते हैं। जनरली आपने देखा होगा Yellow Helmet आपका साइड पे लेबर ही यूज़ करते हैं, इस वजह से। फिर आता है आपका Brown Helmet. Brown Helmet कहाँ पर यूज़ होता है? जितने भी आपके हीटिंग जॉब्स होती हैं, जैसे आपका वेल्डिंग हो गया, ये इसमें आती है, और जितने भी आपके हीटिंग से रिलेटेड जितनी भी आपकी जॉब्स होती हैं उसमें आपका ब्राउन कलर का हेलमेट यूज़ होता है। फिर चलते हैं नेक्स्ट। फिर आता है आपका Blue Helmet. Blue Helmet आपका कहाँ पर काम में आता है? जितने भी आपके इलेक्ट्रॉनिक्स होते हैं, इलेक्ट-, इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड जितने भी पर्सन होते हैं, कारपेंटर्स होते हैं, कॉन्ट्रैक्टर होते हैं, ये जनरली इसी हेलमेट को प्रेफर करते हैं। फिर चलते हैं नेक्स्ट। फिर आता है आपका Grey Helmet. Grey Helmet आपका क्या यूज़ में आता है? Grey Helmet होता है जितने भी आपके विजिटर्स होते हैं, अगर आप कभी साइट पर इंस्पेक्शन के लिए जाएंगे या फिर एक विजिटर के तौर पे जाएंगे तो आपको ग्रे कलर का हेलमेट प्रोवाइड किया जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट। फिर आता है आपका face shield helmet. Face shield helmet आपका कहाँ पर यूज़ होता है? जहाँ पर भी आपके, अ, शार्प ऑब्जेक्ट्स होते हैं, जितने भी आपके कटिंग के लिए ऑब्जेक्ट यूज़ होते हैं, मशीनरी यूज़ होती है, तो उनको इस तरीके का हेलमेट लगाना पड़ता है। क्योंकि आपने जितने भी देखा होगा, जितने भी आपके बार बेंडिंग कटते हैं, आपके जो स्टील रॉड्स होती हैं वो कटती हैं, तो उसमें क्या है आपकी चिंगारियाँ बहुत ज़्यादा निकलती हैं, तो फेस पे ज़्यादा हार्मफुल ना हो, इस वजह से इस तरीके का आपको फेस शील्ड हेलमेट लगाना पड़ता है। फिर चलते हैं नेक्स्ट।
फिर आता है आपका air moving helmet. Air moving helmet आपका कहाँ पर काम में आता है? एयर मूविंग इस तरीके से होता है, इसमें क्या होता है कि कान के पास में आपके दो आपके हेडफोन टाइप के लगे होते हैं। ये क्या काम करते हैं, जितने भी आपके ड्रिल से रिलेटेड जितने भी आपकी चीज़ें होती हैं, जैसे आप अगर स्कैफोल्डिंग खड़ी कर रहे हैं तो उसमें ड्रिल मारना हुआ, आप अगर आप अगर बिल्डिंग में अगर कुछ ड्रिल कर रहे हैं तो उसको करने के लिए आपको इस चीज़ का यूज़ करना ही पड़ेगा, क्योंकि उसकी जो साउंड होता है वो बहुत नॉइस होती है उसमें, उससे क्या है हमारे कानों में बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है। तो इस तरीके के हेलमेट को यूज़ करना ही पड़ता है। फिर चलते हैं नेक्स्ट। फिर आता है आपका head lamp head lamp helmet. Head lamp helmet आपका क्या काम करता है, जितनी भी आपकी टनल्स होती है और जितना भी आपका लो विजन में जितना भी काम हो रहा होता है, जैसे आपका पाइल फाउंडेशन में रात के टाइम होता है या फिर आपका टनल में काम होता है, ब्रिजेस में काम होता है, तो इस तरीके का आपका, ये, ये आपका हेड लैम्प हेलमेट आपका यूज़ होता है। ये आपका ज़्यादातर टनल्स में ही आपने देखा होगा, जितनी भी आपकी जैसे आपका डीएमआरसी का काम चल रहा होता है या फिर टनल्स वगैरह का काम चल रहा होता है, ये उसमें सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। फिर चलते हैं नेक्स्ट। फिर आता है आपका the hat, the hat style helmet. Hat style helmet आपका पहले यूज़ होता था, अब क्या है इसका अपग्रेड वर्जन होके सिर्फ सामने की साइड आपका हैट टाइप आ गया है। पर ये उस टाइम पे वर्क क्या करता था, जब, जब भी आपका बरसात का मौसम होता था उस टाइम पे अगर कोई विजिट करने जाता था तो ये क्या है पूरा हैट की वजह से हमारे फेस पर या फिर इर्द गिर्द हमारे पानी ज़्यादा नहीं गिरता था, तो ये उस सीज़न में सबसे ज़्यादा काम में आता था। फिर चलते हैं नेक्स्ट। ये है आपका load carrying helmet. Load carrying helmet में आपका क्या होता है, आपको नाम से ही समझ में आ रहा होगा, load carrying helmet. Load carrying helmet आपका क्या काम करता है, जितने भी आपके वर्कर्स होते हैं उनको क्या है सामान इधर से उधर ले जाने में आपका जो सर पर रख के जो भी सामान ले जाते हैं उसमें ये हेलमेट बहुत ही काम करता है। आपने अगर विदाउट हेलमेट के देखा होगा तो वो क्या करते हैं, सर पर किसी चीज़ को रख लेते हैं, कुछ ऑब्जेक्ट रख लेते हैं जो स्पंज टाइप का होता है, और उस पर अपना सामान लेकर लोड करके ले जाते हैं। तो इससे क्या होता है, सर और उस सामान के बीच में थोड़ा सा गैप होता है, उससे क्या होता है अपनी गर्दन को इफेक्ट नहीं होता है। पर ये हेलमेट क्या काम करता है, इसके बीच में थोड़ा सा स्पेस होता है, इसके ऊपर ये अपना सामान ईजिली रख सकते हैं और ले जा सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.